हर खानी का अपना एक विशेश रंग होता है और एक ही रंग का कोई खाना बहुत स्वाधिस होता है तो कभी बहुत ही ज़्यादा खराब आज हमारे गैंग को हर दौर में एक नए रंग का सामना करना पड़ेगा और इसके साथ आने वाले व्यंजनों से निपटना पड़ेगा चल्नों देखते कि हमारा इंतिजार क्या कर रहा है खाना गहां है मुझे नहीं पता अची यह यहां है इन चेरिस को देखो मेरे पास कोई चेरी नहीं पर तर भूज है मुझे फल क्यों नहीं मिला एक कैक्टस आम तोर पर यह हरे रंका होता है ओ यह काटेदार है पर मुझे लगता है कि यह ठीक कर सकता हूँ क्या यह मेरा फोन है? मुझे एक पलगी भी शांती नहीं मिल सकती हेलो हाई क्या तुम मेरे इन काटों को जला दोगे? ठीक है, मैं एक बार फिर तुम्हारी मदद करूँगा बहुत अच्छा, धन्यवाद दोस्त जिन्दगी में ऐसे अच्छे दोस्त होने चाहिए हाँ अब यह क्याक्टिस का तरनाक नहीं है पर इसमें अभी भी भयानक गंध है पर तुम्हें तब भी यह खाना पड़ेगा एक दम खराब कितनी बुरी सब्जी है यह अगर तुम्हारा हो गया है तो इसका मतलब अब मेरी बारी है भागिशाली हो तुम्हें तर्बूज मिला है हाँ यह सच है तर्बूज सबसे अच्छा होता है तर्बूज मुझे भी बहुत पसंद है लेकिन यह बीस थोड़े परिशान करते हैं मेरे जीप पर यह देखो अच्छा किया उन्हें जमा करके रखा है मैं अपने चेरी के लिए तयार हूँ ओ, मेरे साथ बीच की समस्या है तुम्हें पता है क्या? इससे मेरे मन में एक आईडिया आया है क्यों न एक छोटी निशान अशाधनी की प्रतिविद्दा की जाए मैं तयार हूँ बहुत मज़िदार होगा मैं भी तयार हूँ मैं तुम्हें हरा दूंगी बैला वो हम देख लेंगे तो फिर शुरू करो निशान असाधो ओ यार मेरा निशाना चूग गया बैला अब तुम ठीक है देखो और सीखो पहला हमेशा गरबर होता है दूसरा लक्ष के करीब हाँ बुल्जा आई वाँ इसका मतलब प्रथम पुरसकार का ये मेडल तुम्हारे पास जाता है बदाई हो मुझे पता था मैं जीट जाओंगी धन्यवाद और दूसरे दौर के लिए वाँ नारंगी गाजर अच्छा है मुझे जूता मिला है मैं इसका क्या करूंगा माकई का भुट्टा मुझे ये पसंद है मैं पहले जाती हूँ गाजर मेरी पसंदीदा सबजी है गाजर खाकर के जैसे एक खरगोश में बदल गई है अब वा पहले से ज़्यादा प्यारी हो गई है इसके कान को देखो ये कितने प्यारे और मुलाइव है मैं वापस आ गई हूँ दोस्त अब उसके कान उतने प्यारे नहीं है हाँ, शायद खरगोश मन कर वापस आ जाए या कम से कम टेवल पर से तो उतर जाए चलो हटो ठीक है, शान्त हो जाओ मैं सोच रही हूँ कि शायद हम मुझे और खाने का खत्रा नहीं उठाना चाहिए हाँ, जैक, अब तुम शुरू करो ठीक है, करता हूँ हाला कि मुझे इसकी कोई जर्वत नहीं है जैस, तुम्हें यह चाहिए? अहाँ, बिल्कुल चाहिए मुझे लगता है तुम्हें इसके मूली को कम करके आका है अरे नहीं, इसे वापस दो नहीं, अब यह मेरा हो गया बक्वास, कम से कम मुझे खाने के लिए छोटा सा टुकड़ा मिला उपार के लिए धन्यवाद बेला, क्या तुम तयार हो? बिल्कुल तयार हो, मैं अपनी योजना को आज माने के लिए कब से इंतजार कर रही हूँ? कैसे इस मकई को कुछी समय में पूरा खालू? यहाँ मेरे पास मेरा विश्वासी ड्रिल है और अब मकई सारा काम करेगी वाँ, बहुत बढ़िया मेरे पास आओ यह बहुत तेज है इसे खत्म करने में बस कुछी सेकंड लगे हाँ, पर अब तुम्हारे दांट नारंगी है यह बयानक है पर वा बहुत स्वादिश था पता नहीं इस बार क्या मिलेगा मुझे पीला और नीमू की कोई परवार नहीं है मुझे जैलो मिला है जैलो के लिए जगा हमेशा रहता है मेरी डिश और भी अच्छी है केले शुरुआ तुम करो जैस नीम्बू सबसे खराब है यह बहुत खटा है यह बयानक है कितना बुरा यह तो देखने में भी खराब लग रहा है पर फिर यह वो कर रही है और तेजी से कर रही है मैं ऐसा नहीं कर पाती मैंने भी नहीं सोचा था कि मैं कर पाऊँगी पर मुझे करना पड़ा मुझे लगता है मेरे दाथ पीले हो गए ओ, शान्त हो जाओ यह बस एक मजार था पर इसका यह भी मतलब है कि अब तुम्हारी बारी है मैं पहले इन केलो को खाने के लिए में कब से इंतिजार कर रही हूँ लेकिन मैं बस उसे ऐसे ही नहीं खाऊंगी बलकि इसे और स्वादिस्ट बनाऊंगी इसे चॉकलेट सॉस में डुबोने से काम चलेगा वाँ मैं सही थी यह बहुत स्वादिस्ट है बेशक यह स्वादिस्ट है इसमें कोई संदे नहीं है लेकिन क्या होगा अगर इसके जगा मस्टर्ण में डीप करो तो हम यह पता लगाने वाले के कितना स्वादिस्ट होगा मैं तो बहुत खुश हूँ ऐसा नास्ता तो मैं रोज कर सकती हूँ खाओ बेला नहीं यह कितना गंदा है यह क्या है यह तीखा मस्टर्ण है कितना भयानक तुम लग कितने खराब हो मुझे लगता है हम में ठीक हूँ तो क्या मैं खा सकता हूँ मुझे जैलो बहुत पसंद है इस तरह से जब हिलता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और इसके स्वाद के तो कह नहीं क्या एकदम जादूई स्वाद तुम्हें पसंद आया? तो क्यों ना पहले अपने चेरे को इसमें डालो? अच्छा किया बेला, उसके साथ ऐसा ही होना चाहिए तुम लोगों नहीं अच्छा नहीं किया चलो देखतें इस दोर में हमारा क्या इंजार कर रहा है? मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं, ब्रॉकली बहुत खराब होते हैं मुझे इन कपकेक से कोई शिकायत नहीं है, कितना सुन्दर रंग है और स्वाद भी अच्छा ही होगा मुझे भी कपकेक मिला है, पर इसके उपर वसाबी क्यों है? यह तो अच्छा नहीं है खैट, जो भी हो, मैं समाल सकती रहूं मैं बहुत ही मजबूत और सासी हूँ मुझे पता ही अच्छा नहीं दिख रहा है और इसका स्वाद भी उतना अच्छा नहीं है पर मैं कभी भी किसी चुनोती में पीछे नहीं हटती हूँ यह जितना मैंने सोचा था, उससे कहीं अधीक तीखा है तुमने क्या उनेट की थी? यह चीज हमेशा ही तीखी होती है मुझे जल्दी से कुछ खाने की जरुवत है, अभी अभी अनलाग गुना बहतर है अरे, वह मेरे है, मुझे वापस करो बस थोड़ा और, नहीं ओ, हेलो, यह बहुत अच्छा लग रहा है तो ठीक है, मेरी फ्रॉस्टिंग क्या तुम्हें उसमें से कुछ मिला मैं बस अपने आपको रोफ नहीं पाई तुम दोनों बहुत ही बदमास हो लेकिन शुक्र है कि मेरे पास अभी भी केक बचा है जो यकीन अन अच्छा होगा तो स्वात कैसा है, मुझे भी एक बाइट दो अदबुद, बहला, तुम्हारी बारी मैं? नहीं, मुझे ब्रॉख्ली खाने में कोई रुची नहीं है तुम ऐसा नहीं कर सकती हम सब वो खाते हैं, जो हमें दिया जाता है यही नियम है, मुझे गुस्सा मत दिलाओ अब यह सही है, देखो, वास्ता में यह उतना बुरा नहीं है तुम लग कितने बनमास हो, यह बिल्कल भी सही बेवार नहीं है तुमने अभी तक खत नहीं किया बस हो गया, मैंने जर्वत से ज़्यादा खा लिया चलो, पता लगाते कि इस बार हमारे लिए क्या स्वादिश्चीज इंतजार कर रहा है ओ, वा, मुझे ये पॉप रॉक्स बहुत पसंद है मुझे पूरी तरह से जमा हुआ चिकन मिला है, यह भयानक है एक प्यारी छोटी गमी आई, मेरे लिए अच्छा है मैं पहले जा रही हूँ, मैं अब और ज़्यादा इंतजार नहीं कर सकती हूँ इसे अपने जीप पर डालने के लिए क्या यह अच्छे है बहुत अच्छा सभी छोटे विसफोट वास्ता में एक अच्छा स्वाद लाता है दूसरा सबसे अच्छा है जैस सच है, पर यह बहुत छोटी है मुझे पता है, मैं बस इसे पंप करके थोड़ा बड़ा बना देती हूँ बस ध्यान रखना कि यह फट ना जाए इसे देखो, यह कितनी बड़ी हो गई है शायद ज्यादा स्वादिस भी अच्छानक से मुझे भी गमी खैंडी खाने का बहुत मन करने लगा इसके लिए तुम्हें दोश नहीं दे सकती पर तुम भूखे नहीं रहोगे तुम्हारे पास एक बड़ा अच्छा चिकन है जो तुम्हारा इंतजार कर रहा है कच्छा चिकन मुझे नहीं पता कि मैं इसे कैसे करूँगा मैं बस इसे काटने की कोशिश करता हूँ कितना ठंडा जैस हमे वास्ता में जैक को गर्म करना पड़ेगा जल्दी मुझे लगता ये काम कर रहा है वो हमारे साथ वापस आ गया है धन्यवाद दोस्तो अरे तुम लोगों ने साथी साथ मेरे चिकन को भी बेक कर दिया है इससे कितनी अची खुश्भू आ रही है और स्वात कमाल का है मुझे बहुत भूख लग रही है या बॉम डाट कॉम है या थोड़ा जाद आई हो गया तुम्हारे पास कोई सिस्टा चार नहीं है पर अब मेरा पेट भरा हुआ है चम की लिए रंग के खाने के समान स्वादिष्ट हो सकते हैं और कभी-कभी नहीं भी इसलिए हमारे गैंग ने बादवाले से बचने की पूरी कोशिस की वे हमेशा सफन नहीं रहे